नमस्कार विद्यार्थियों, आज मैं आपके सामने अपनी GYAN GANGA की सीरीज लेके आया हूँ। अभी तक मैं आपको लगातार एंशिएंट हिस्ट्री की सारी क्लासेस ले रहा हूँ और इस GYAN GANGA की सीरीज को मैं फिर लेके आया हूँ, कंटिन्यू कर रहा हूँ। देखिए, ये जो घटनाएँ हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये घटनाएँ भले ही थोड़ा सा आपको टफ लगे या आपको लगे कि नहीं ये घटनाएँ से जानने से क्या फ़ायदा, घटना जिस देश में घटनी घटती है वो देश इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फिलहाल हम शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को, जो कि इस आप मेरी इस बात को लास्ट में समझ जाएंगे। शुरू करते हैं इस टॉपिक को Cool Dictetor से। ये आपको दिख रहा है आज का जो टॉपिक है, लिखा हुआ है Cool Dictetor. आखिर ये है कौन Cool Dictetor? ठीक है, अपने आप में दोनों शब्द ही कंट्राडिक्शन है, दोनों शब्द ही विरोधाभासी हैं। क्यों विरोधाभासी हैं? कि DICTATOR कूल कैसे हो सकता है? क्योंकि DICTATOR शब्द ही अपने आप में, जिसका हिंदी अर्थ होता है तानाशाह, और तानाशाह तो हमेशा एक नकारात्मक चरित्र होता है, उसको कूल कैसे कह सकते हैं? शायद ये जो इनके संदर्भ में ये कहा जाता है, जो आपको दिख रहे हैं काफ़ी उल्टी टोपी पहने हुए, इनको आप क्या कह सकते हैं? ये कोई आपके रॉक स्टार नहीं है या ये कोई म्यूज़िक इंडस्ट्री से नहीं है। ये एक ऐसे शख्स हैं जिनके बारे में आप पूरी इस पूरे लेक्चर को देखने के बाद समझ पाओगे कि इनके पहनावे से इनके व्यक्तित्व पे मत जाइए। इन्होंने अपने देश में जो काम किया है, इस वजह से उस देश के लोग आज इनको बहुत सम्मान देते हैं। हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, ये कौन है, आखिर ये नाम इनके साथ जुड़ा क्यों, ये हैं कौन? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, ये इनका नाम है Nayib Bukele। देखिए लिखा होगा कहीं इंग्लिश में, ठीक है, Nayib Bukele, ध्यान रखिएगा। ये कौन है? ये El Salvador. El Salvador कौन है? एक कंट्री है जो कहाँ है? नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है। कहाँ पर है ये? नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में El Salvador नाम की जो है वो कंट्री है। और El Salvador जो है ये सेंट्रल अमेरिका और मिडिल अमेरिका दोनों में आता है। अभी आगे हम समझेंगे कि सेंट्रल अमेरिका मिडिल अमेरिका क्या होता है। यही मैं कह रहा हूं, घटनाएं जैसी भी हों उस देश से संबंधित कुछ जानकारियां आपके जीके के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। तो इसीलिए मैंने GYAN GANGA की सीरीज शुरू की है। जिन बच्चों ने पहले देखा है उनको पता है कि उसमें कितनी सारी इंफॉर्मेटिव बातें होती हैं एग्जाम के पर्पज से भी। तो आप ये देख रहे हैं कि जो आप कि ये क्या है, ये El Salvador, El Salvador के प्रेसिडेंट हैं। चर्चा में क्यों है? क्योंकि फरवरी 2024 में चुनाव हुआ और ये 85% वोट के साथ दोबारा राष्ट्रपति बने, यानी जिनकी आप फोटो देख रहे थे उल्टी टोपी पहने हुए, वो कोई मामूली व्यक्ति नहीं है, वो El सल्वाडोर के राष्ट्रपति हैं और दोबारा जीते, वो भी पचासी परसेंट वोट के साथ। सवाल है फिर इनको Cool Dictetor क्यों कहा जा रहा है? अगर ये डिक्टेटर होते तो दोबारा कैसे जीतते? क्योंकि आप याद El सल्वाडोर एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कंट्री है, जैसे हम लोग डेमोक्रेटिक हैं वैसे El सल्वाडोर भी एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। तो एक डेमोक्रेटिक कंट्री में कोई तानाशाह कैसे दोबारा जीत सकता है? अभी आपको कहानी आगे समझ में आएगी। पहले आप समझ लें मैप में कि El सल्वाडोर है कहां पर। पहले मैप में देख लेते हैं, फिर इनके बारे में समझते हैं। फिलहाल चलिए पहले इनके बारे में जान लेते हैं। देखिए, ये जो El सल्वाडोर के राष्ट्रपति जो अभी 2000 फरवरी 2024 में चुने गए हैं, ये पहले जो थे 2019 में जो El सल्वाडोर की राजधानी है सान सल्वाडोर, उसके मेयर थे, ठीक है। तो बाद में ये राष्ट्रपति चुने गए, यानी 2019 में ये राष्ट्रपति बनने के पहले वहां की El सल्वाडोर की राजधानी जो पहले थी सान सल्वाडोर, उसके ये राष्ट्र, उसके ये मेयर थे और 2019 से ये राष्ट्रपति चुने गए। और जब फरवरी 2024 में दोबारा राष्ट्रपति के लिए चुनाव हुआ तो फिर ये दोबारा जीते, वो भी पचासी परसेंट वोट के साथ। अपने आप में ये बहुत बड़ा एक सपोर्ट है, मतलब पब्लिक इनको पसंद करती है। फिर ये डिक्टेटर क्यों है? वो भी अभी मैंने कहा बार बार इस बात को ध्यान, इनको आखिर क्यों कहा जा रहा है, वो भी Cool Dictetor, शांत तानाशाह, ठीक है। देखिए आगे जब आप बढ़ेंगे तो आपको दिखेगा कि 2019 में जब ये राष्ट्रपति नियुक्त हुए थे तो उस समय El सल्वाडोर की हालत बहुत खराब थी। El सल्वाडोर कंट्री एक ऐसी कंट्री थी जहां पर वायलेंस का बोलबाला था, माफियाओं का समझिए एकदम बोलबाला था, उस कंट्री में हिंसा आम बात थी। लेकिन जब से ये वहां के राष्ट्रपति बने तो इन्होंने क्या किया, उन माफियाओं पर बहुत सख्ती से यानी कड़ा रुख अप-, अपनाया और बहुत ही मेहनत की इन माफियाओं को हटाने की। और इन्होंने माफियाओं के प्रति वही नीति अपनाई, जीरो टॉलरेंस पॉलिसी। उस जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के वजह से ही El सल्वाडोर में हत्याएं यानी कि जो मर्डर था वो बहुत ही नी-, जो हत्याएं या अपराध की दर थी वो बहुत तेजी से नीचे आ गई। इसीलिए पब्लिक ने इनको वहां पे सपोर्ट किया। El सल्वाडोर जहां पर माफियाओं स्मगलर्स का बोलबाला था, उन्होंने उस कंट्री में अपराधियों को बिल्कुल नेस्तनाबूद कर दिया और वहां पर हिंसा और हत्या में बहुत तेजी से कमी आई। इसीलिए वहां के लोग इनको पसंद करते हैं।
अब आप देखेंगे दोबारा और भी बातें, इसके लिए DICTATOR के रूप में कार, कार उन्होंने किया। देखिए, मतलब अपराध को मिटाने के लिए इन्होंने वो सिद्धांत नहीं अपनाया जिसे हम लोग कहते हैं ना कि हर व्यक्ति को क्षमा करो, क्योंकि अपराधियों को अगर क्षमा किया जाएगा तो दोबारा अपराध करेंगे। तो इन्होंने वही काम किया, एक तरह से जीरो, जीरो टॉलरेंस पॉलिसी, जो आजकल हमारे उत्तर प्रदेश में योगी जी भी इस बात को रिपीट करते हैं, जीरो टॉलरेंस पॉलिसी, कि अपराधियों के, के, के बारे में किसी भी प्रकार की कोई रियायत, कोई सहानुभूति नहीं दी जाएगी। तो इन्होंने वही काम किया और इन्हों और इसी काम के वजह से वहां के लोगों ने इन्हें Cool Dictetor यानी एक शांत तानाशाह की उपाधि दे दी कि तानाशाह नहीं है, शांत तानाशाह है, कि अपराध को खत्म करने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ है। मतलब among the public thus Bukele who gained fame as a Cool Dictetor, ये इस नाम से फेमस हो गए क्योंकि इन्होंने अपराध को खत्म करने में जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी अपनाई। ठीक है, तो जिनका हमने अभी फिगर देखा वो, वो और कोई नहीं बल्कि El – SALVADOR के फेमस राष्ट्रपति Nayib Bukele हैं। तो इनके लिए भैया तालियां तो बनती हैं। ठीक है, अब आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में आपका मैं वेट करूंगा, क्या योगी जी इस मॉडल को फॉलो कर रहे हैं या ये योगी जी के मॉडल को फॉलो कर रहे हैं? ये आपके ऊपर छोड़ता हूं, आप जवाब देंगे लास्ट में। चलिए अब थोड़ा सा हम समझ लेते हैं कि ये जो El – SALVADOR है ये है कहाँ, देख लेते हैं। अब थोड़ा सा अपनी जीके वाले पॉइंट पे हम लोग आते हैं, आप देखेंगे कहाँ है ये। देखिए ये जो नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट है ये कई पार्ट में बटा हुआ है। जैसे नॉर्थ अमेरिका में एंग्लो अमेरिका भी होता है। एंग्लो अमेरिका किसको बोलते हैं? कनाडा और जब यूएसए को मिला दिया जाता है तो उसे एंग्लो अमेरिका बोलते हैं। सेंट्रल अमेरिका क्या है? मैक्सिको के नीचे, अभी मैं, मैं आपको मैप दिखाऊंगा, मैक्सिको के नीचे बिलीज से लेकर के पनामा तक, यानी बिलीज से लेकर के पनामा तक, बिलीज से लेकर के कोस्टारिका, El – SALVADOR, Guatemala, ठीक है, ये सारे देश, होंडुरास, निकारागुआ, ये सभी कहलाते हैं सेंट्रल अमेरिकी कंट्रीज। ध्यान रखिए कौन सी कंट्रीज? सेंट्रल अमेरिकी कंट्रीज कहलाते हैं। नाम ध्यान से पढ़िएगा। एंग्लो अमेरिका में क्या आएगा? कनाडा और यूएसए, यूएसए। सेंट्रल अमेरिका में क्या आएगा? Belize, Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Honduras, Nicaragua और क्या, पनामा।
ठीक है, अब आप यहां पे ध्यान देंगे, हाँ थोड़ा सा आप अगर एटलस लेके बैठेंगे तो अच्छी बात है। फिलहाल मैं मैप पे भी आपको दिखा दिखा देता हूं कहां कहां सब है, लेकिन पहले जान लीजिए। तो ये है सेंट्रल अमेरिका जिसमें मैक्सिको नहीं आता। हाँ, अगर इसी सेंट्रल अमेरिका में अगर इसी सेंट्रल अमेरिका में मैक्सिको को जोड़ दें तो बन जाता है मिडिल अमेरिका। मतलब जरा ध्यान दीजिएगा, ये पूरी कंट्री जो है यहां से यहां तक की जो कंट्री है आपने देखा अभी, ये ये है सेंट्रल अमेरिका। इसी में हमने क्या जोड़ दिया, मैक्सिको, तो बन गया मिडिल अमेरिका। तो सेंट्रल अमेरिका क्या है, एंग्लो अमेरिका क्या है, मिडिल अमेरिका क्या है, ध्यान रखेंगे। और जब हमने इसमें साउथ अमेरिका यानी मैक्सिको से लेकर के साउथ अमेरिका के भी सभी देशों को शामिल कर लिया जाए तो वो बन जाते हैं लैटिन अमेरिका, है ना। कि मैक्सिको से लेकर के अगर साउथ अमेरिकी देश को भी हम शामिल कर लें यानी अर्जेंटीना तक, तो वो बन जाता है लैटिन अमेरिका। ठीक है, अब हम यहाँ पर इन सब चीज़ों को मैप पे देखते हैं, जरा देख जरा ध्यान देंगे, देख लेंगे। ठीक है, देखिए ये पूरा नॉर्थ अमेरिका का मैप है। इस तरफ प्रशांत महासागर है, ध्यान देंगे, ये देखिए लिखा है प्रशांत महासागर, और इस तरफ आपके पड़ेगा अटलांटिक ओशन, यानी पूरा नॉर्थ अमेरिका पश्चिम में प्रशांत महासागर, पूरब में अटलांटिक ओशन और उत्तर में आर्कटिक महासागर से घिरा हुआ है। इसी उत्तरी अमेरिका में यूएसए और कनाडा को, ये है कनाडा, और ये मैं थोड़ा बनाया तो ये ये बॉर्डर लाइन है जिसको आपको पता है ना, यूएसए उनचास डिग्री समानांतर रेखा। तो यूएसए और कनाडा इनको मिला के बोलते हैं क्या, एंग्लो अमेरिका। क्या बोलते हैं, एंग्लो अमेरिका बोलते हैं। और मैक्सिको से लेकर के पनामा तक, ध्यान रखिए, मैक्सिको से लेकर के पनामा तक, यानी कौन कौन सी country, Mexico, Belize, Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama, इन सबको मिला के हम क्या बोलते हैं, अभी मैंने दिखाया था कौन सी कंट्री, मिडिल अमेरिका। तो क्या है मिडिल अमेरिका, ध्यान रखिए, मैक्सिको से लेकर के पनामा तक सारी कंट्री मिडिल अमेरिका। और अगर इसी मैक्सिको में नीचे साउथ अमेरिका के सारे कंट्री को शामिल कर लेंगे तो बन जाएगा लैटिन अमेरिका। क्या, अगर इसी मैक्सिको में Guatemala, Belize, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama के साथ सारी कंट्री को, साउथ अमेरिका की सारी कंट्री यानी अर्जेंटीना तक शामिल कर लेंगे तो बन जाएगा लैटिन अमेरिका। ठीक है, तो इतनी बातें मैंने बताई। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे जवाब देंगे कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में कौन कौन, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में कितनी कंट्रीज हैं? Name the total number of countries in North America and South. मैं कंट्रीज की बात कर रहा हूं, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में कितनी कंट्रीज हैं, आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे। हाँ, एक भी एक इंफॉर्मेशन और ध्यान रखिए, El Salvador की कांग्रेस ने 9 जून राष्ट्रपति बुकेल के क्रिप्टो करेंसी को अपनाने के प्रस्ताव को दे दी मंजूरी। ये बहुत पुराना न्यूज़ है, यानी यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे कि El Salvador वो पहली कंट्री है, ये, ये, ये न्यूज़ पुरानी है, ये 9 जून लिखा है तो जून अभी का बात नहीं है, ये पुराना है, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि ये पहली कंट्री है जिसने अपने यहाँ बिटकॉइंस, जिसने बिटकॉइन को एक लीगल टेंडर मनी के रूप में अलाउ कर दिया। मतलब जो वहां उसने बिटकॉइन, जिसे आप जानते हैं क्रिप्टो करेंसी के रूप में होता है, इस बिटकॉइन को पहली बार वैधानिक मान्यता देने वाला देश कौन था? El Salvador. ठीक है, तो इतनी बातें आपने ध्यान दी, देखा। अब आगे हम लोग देखेंगे, ये सारी बातों को आपने देख लिया, लैटिन अमेरिका क्या है, मिडिल अमेरिका क्या है, सेंट्रल अमेरिका क्या है, और आपने देखा El Salvador के बारे में समझा, Cool Dictetor क्यों कहा जा रहा है। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, एक, एक इंफॉर्मेशन पे और चलते हैं। हाँ, अब देखिए अभी एक और चर्चा में हुआ है, क्यों? क्योंकि अभी हाल ही में फरवरी या मार्च में ही भारत सरकार ने, भारत की नौसेना ने यानी कि नेवी ने हिंद महासागर में, कहां पर? हिंद महासागर में एक द्वीप है लक्षद्वीप। कौन सा द्वीप है? लक्षद्वीप। हिंद महासागर में एक द्वीप है लक्षद्वीप, वहां पर एक क्या स्थापित किया गया है? Naval base. वहां पर एक नेवल बेस यानी नौसैनिक अड्डा स्थापित किया है लक्षद्वीप में, उसका नाम क्या है? आईएनएस जटायु। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, अभी हाल ही में हमारे इंडियन नेवी के द्वारा एक नेवल बेस स्टेब्लिश किया गया है लक्षद्वीप के कहाँ? मिनिकाय द्वीप पर। कहाँ? मिनिकाय। अभी मैं दिखाता हूँ, ये मिनिकाय द्वीप पर एक नेवल बेस बनाया गया है, नाम क्या है? आईएनएस जटायु, यानी नौसैनिक अड्डा बनाया गया है। ठीक है, अब आप देखेंगे ये लक्षद्वीप ये मिनिकाय है, आप इसको मिनिकाय भी, मिनिकाय, मिनिकॉय कह सकते हैं। ठीक है, यहां पर स्टेब्लिश किया गया। ठीक है, और ये जो है अभी 2024 में 6 मार्च की, हाँ भैया मार्च की न्यूज है, मैंने कहा था मार्च की न्यूज है, तो मार्च 2024 में आईएनएस जटायु जो है लक्षद्वीप के मिनिकाय द्वीप पर स्टेब्लिश किया गया, जो कि हमारा एक नेवल बेस है, यानी नौसैनिक अड्डा है। अब हम लोग ध्यान देंगे थोड़ा लक्षद्वीप के बारे में। देखिए लक्षद्वीप क्या है, ये अरब सागर में, ये पूरा देखो, ये, ये बता दूं, ये इंडिया का पार्ट है ये वाला, और इसमें जो शो किया गया है ये इधर वाला पार्ट, यानी अरब सागर को शो किया गया है। किसको? इसमें अरब सागर को शो किया गया है। जरा आप देखिए, ये अरब सागर है और ये बंदरगाह कोच्चि है, कोच्चि है वही केरला वाला जहां वास्को डिगामा पहुंचा था, तो कोच्चि बंदरगाह है। और ये जो पूरा आपको दिख रहा है ये पूरा लक्षद्वीप है। क्या है? ये पूरा लक्षद्वीप है। और इस लक्षद्वीप का सबसे सदर्न मोस्ट यानी दक्षिणी द्वीप क्या है? मिनिकाय। देखो ये है मिनिकाय, ये मिनिकाय है। सबसे दक्षिण में क्या है? मिनिकाय। यही मिनिकाय पर आईएनएस जटायु नाम का नेवल बेस बनाया गया है। और इसके पहले भी एक नेवल बेस बन चुका है कावरत्ती में, जिसका नाम था रक्षक। ये पहले बन चुका है, तो यानी क्या नाम था? एक नेवल बेस कावरत्ती में बन चुका है जिसका नाम था रक्षक। तो ये रक्षक पुराना हो चुका है नेवल बेस, आईएनएस जटायु क्या है? नया है। तो अभी ये मिनिकाय द्वीप पर बनाया गया, ठीक है। तो आप जटायु रक्षक पुराना हो चुका है, आप आईएनएस जटायु को ही ध्यान में रखेंगे। और सबसे खास बात यह कि हमारे लक्षद्वीप जो है, जो कि हमारे अरब सागर में है, केरला के किस तरफ पड़ेगा? पश्चिम में। तो लक्षद्वीप के सबसे दक्षिणी द्वीप मिनिकाय पर ये बनाया गया है क्या? आईएनएस जटायु, यानी नौसैनिक अड्डा। अब इसी लक्षद्वीप के नीचे आएंगे तो मालदीव पड़ेगा, यानी मिनिकाय के कहाँ? साउथ में, यानी मालदीव के उत्तर में लक्षद्वीप है और लक्षद्वीप के दक्षिण में क्या है? मालदीव है। अब मैं आपको एक प्रश्न देता हूं, मालदीव और मिनिकाय के बीच में कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है और इसे किस नाम से जानते हैं? मालदीव और मिनिकाय के बीच से कौन सी अक्षांश रेखा जाती है और इसे किस नाम से जानते हैं? Which latitude passes through between Maldives and Minicoy and what is the name of this latitude? ठीक है, तो मैं इसका वेट करूंगा, जितनी इंफॉर्मेशन दी है नोट कर लेंगे। GYAN GANGA की सीरीज को आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया, इस तरह हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम आपके इस नॉलेज को बढ़ाते रहें। हर एक चीज को अपने एग्जाम से जोड़िए। मैंने कहा GYAN GANGA SERIES एग्जाम से लिंक होती है। इसके सारे, अगर आपने लाइन से वीडियो देखे हैं तो हर जलवायु परिवर्तन से लेकर के हर चीज के बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन है। अगर आपने उसको एक जगह लिखा है तो आपका जीके तैयार हो रहा है और प्लस आप एंशिएंट हिस्ट्री की क्लास को कंटिन्यू देख ही रहे हैं। तो इस प्रकार निरंतरता बनाए रखिए, क्योंकि आप जब आप निरंतर लगे रहते हैं तो आप में एक उत्साह आता है कि आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ रहे हैं। बाकी और कोई चीज़ आपको मोटिवेट नहीं कर सकती। अगर आप अपने काम को बिना रोके आगे बढ़ रहे हैं तो अपने आप ऊर्जा आपको मिलती है। तो इसीलिए जिस तरह हम कंटिन्यू कर रहे हैं, आप भी अपनी चीज़ को और इन सब चीज़ों को नोट डाउन करते रहिए और हमें सपोर्ट करते रहिए। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, जय सियाराम, जय हनुमान। Thank you.